आपका अपनी YouTube channel Sandhya computer classes, मैं शरण कुमार एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube platform पे स्वागत करता हूं। देखिए मेरे फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को पता है कि आपकी RSCIT exam की डेट आ चुकी है, जो कि 22 मई को आपके RSCIT का एग्जाम होने वाला है। तो उन सभी के लिए, आप सभी के प्रिपरेशन के लिए सबसे पहले सबसे सटीक क्लासेस जो हैं इस चैनल के माध्यम से ली जा रही हैं। कल भी मैंने वीडियो डाला है जो आपको सभी को बोला था कि चैप्टर वाइज जो है आपका एमसीक्यू सबसे पहले चलाने वाला हूं। जैसे अपने चैप्टर वाइज एमसीक्यू कंप्लीट हो जाएंगे तो फिर अपन आ, आपके पूरे के पूरे एमसीक्यू लाने की पूरी की पूरी कोशिश रहेगी। तो अभी भी आप अगर इस चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। देखिएगा मेरे फ्रेंड्स, कंप्यूटर सिस्टम आपका सेकंड चैप्टर और तैयारी जीत की संध्या कंप्यूटर के साथ RSCIT दे दनादन में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। ये हमारे YouTube channel Sandhya computer classes, इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब आप सभी को करना है। अब देखिएगा सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पे कि निम्न में से एक पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है। तो मेरे फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिए पॉइंटिंग डिवाइस वे डिवाइस होती हैं जो जब उनको आप एक्सेस करोगे, जब ऑपरेट करोगे तो आपको किसकी आवाज़ देखने को मिलेगी, पॉइंट की आवाज़ देखने को मिलेगी। अब देखिए माउस आपका पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस होता है, टच पैड भी होता है, जॉयस्टिक भी होता है, जबकि जो आपको नाम दिख रहा है कीबोर्ड, कीबोर्ड तो क्या होता है, टाइप एवं राइट मशीन है। क्या है, टाइप एवं राइट मशीन होती है। तो यहाँ से आपको ये बातें पता रखनी है कि भाई कीबोर्ड को जब आप प्रेस करोगे तो आपको किसी भी प्रकार की पॉइंट की आवाज़ नहीं आएगी, जबकि इन तीनों के केसेस में आपको पॉइंट की आवाज़ देखने को मिलेगी। तो इस क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर्थ, यानी कि डी आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन कि कीबोर्ड में फंक्शन कुंजी की संख्या कितनी होती है। अच्छा क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्जाम में कई बार पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो मेरे फ्रेंड जो विद्यार्थी सेशन से लेट जुड़ रहे हैं उन सभी का एक बार तहे दिल से फिर से स्वागत, क्योंकि आप जुड़े हैं RSCIT के सबसे विश्वसनीय चैनल के साथ में, जो हर बार विद्यार्थियों को 90 से पार करवाने की पूरी के पूरी गारंटी देता है। मेरे फ्रेंड्स देखिएगा, जब भी फंक्शन कुंजी की बात की जाए इनकी संख्या 12 होती है, ये F1 से F12 तक होती है। जो आपकी F1 है इसका यूजेस हमेशा किसके लिए किया जाएगा, हेल्प एंड सपोर्ट के लिए। अगर आप किसी भी प्रोग्राम में काम कर रहे हैं तो इसका काम केवल और केवल क्या होगा, हेल्प एंड सपोर्ट ही होगा। इसके अलावा जो F2 से लगा के F12 तक है, ये क्या होती है, प्रोग्राम के साथ साथ बदलती रहती है, इन, इसीलिए इनको अनस्टेबल फंक्शन की बोला जाता है। इनके जो जनरल फंक्शन है आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, वो अभी इस वीडियो में मैं आपको आगे बता दूंगा।
अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे कि कंट्रोल अल्ट और शिफ्ट कुंजी किस नाम से जानी जाती हैं। तो अच्छा क्वेश्चन है और जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको याद रखना है कि इनकी को क्या बोला जाता है, कॉम्बिनेशन की बोला जाता है। अब जब भी कॉम्बिनेशन की की बात करें तो आपको याद रखना है कि भाई इनका क्या है, सिंगल यूज नहीं होता है ना, इनका सिंगल यूज नहीं होता तो फिर यूज कैसे होगा, यूज हमेशा किसके रूप में होगा, शॉर्टकट के रूप में होगा। किसके रूप में, शॉर्टकट के रूप में इनका यूज होगा। मान के चलो कि आपको क्या करना है, फाइल को सेव करना है, तो सेव करने के लिए आप कंट्रोल के साथ में एस को ऐड कर रहे हैं, है ना। तो यानी कि जब आप ऐड कर रहे हो इसका मतलब आप क्या बना रहे हो, कॉम्बिनेशन बना रहे हो, है ना। तो यहाँ से आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कॉम्बिनेशन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन कि किस इनपुट डिवाइस का उपयोग ग्राफिकल इमेज को बनाने के लिए किया जाता है। तो मेरे फ्रेंड्स आप सभी लोग याद रखेंगे कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछे कि ग्राफिकल इमेज को बनाने के लिए किस इनपुट डिवाइस का उपयोग किया जाता है तो आपको याद रखना है उस डिवाइस का नाम क्या है, ग्राफिकल टैबलेट होता है। जबकि जो आपको दिख रहा है क्या जॉयस्टिक, ये एक इनपुट डिवाइस होता है और इसका काम किस लिए इसको यूज किया जाएगा, वीडियो गेम को कंट्रोल करने के लिए, है ना। वीडियो गेम को कंट्रोल करने के लिए जॉयस्टिक का यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे कि मिडी का पूरा नाम क्या है। अब आप सभी से उम्मीद है कि सेशन को अंत तक देखिएगा, साथ में नोटबुक और पेन लेके बैठिएगा, जहाँ पे भी आपको इंपॉर्टेंट बातें देखने को मिलती हैं उन सभी को आपको नोट डाउन जरूर करना है। अब देखिए मिडी की अगर कभी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो सबसे पहले आपको याद रखना है इसका पूरा नाम म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डिजिटल इंटरफेस, इसका पूरा नाम बिल्कुल ही करेक्ट आंसर ये आपका हो जाता है यहाँ से। अब मीडी आपकी होती क्या है, तो एक जस्ट इनपुट डिवाइस होती है जिसका उपयोग कहाँ पे किया जाता है, तो संगीत के क्षेत्रों में इनपुट देने के लिए किया जाता है। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन कि पेंसिल या पेन द्वारा बनाए गए निशान को एक पूर्व निर्धारित प्रकार की पहचान करने के लिए इनमें से किसका उपयोग किया जाता है। तो मेरे फ्रेंड जब भी ऐसा क्वेश्चन पूछे आपसे कि पेन या पेंसिल से बने हुए निशानों को पढ़ने के लिए, ओएमआर शीट को जांचने के लिए, बहुविकल्पीय प्रश्नों की चेक करने के लिए, तो आपका हमेशा आंसर क्या होगा, ओ एम आर होगा। अब अगला जो क्वेश्चन आपसे हो सकता है कि ओ एम आर का पूरा नाम, तो आ, इसका जो पूरा नाम होगा वो क्या होगा, ऑप्टिकल मार्क रीडर। क्या होता है, ऑप्टिकल मार्क रीडर इसका पूरा नाम हो जाता है। अगर ओसीआर का पूछे तो ऑप्टिकल करेक्टर और रिकॉग्निशन है ना। इसका अगर पूछे तो क्या हो गया, ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन इसका पूरा नाम हो जाता है। अगर आपसे पूछे बी बी सी आर का तो बार कोड रीडर, और अगर आपसे मीडी का पूछना है तो मीडी के बारे में मैंने आपको बता दिया है। जो बार कोड रीडर है ये आपको क्या जानकारी देता है, प्रोडक्ट संबंधी जानकारी देने का काम करता है। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे कि एम आई सी आर का पूर्ण रूप क्या है, पूरा नाम क्या होता है। तो जब भी आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछे कि एम आई सी आर का पूरा नाम क्या है तो इसका जो पूरा नाम होता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन होता है, ऑप्शन ए। अब इसका यूजेस कहाँ पे किया जाता है, बैंक सेक्टर के अंदर। और बैंक सेक्टर में क्या यूज, इसका यूज क्या है तो आपको बताना है कि जो चेक होता है, चेक को पढ़ने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे कि ओसीआर का पूरा नाम क्या है। तो अभी थोड़े टाइम पहले मैंने आपको ओसीआर का पूरा नाम बताया है, आप सभी से उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आपको अभी याद होगा। तो इसका पूरा नाम ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अब जो ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन है ये करता है क्या है, तो आपके जितने भी हस्तलिखित नोट्स होते हैं, है ना, जितने भी क्या होते हैं हस्तलिखित जो आपके नोट्स हैं उनको पढ़ने का काम फिर किसका होगा, ओ सी आर का होगा। तो यहाँ से ऑप्शन ए जो आपको दिख रहा है आप सभी के लिए बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पे कि निम्न में से किसका उपयोग ऑडियो को इनपुट देने के लिए किया जाता है। तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना कि जब भी आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए कि ऑडियो को इनपुट देने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाएगा तो हमेशा आपका जो आंसर होगा वो क्या होगा, माइक्रोफोन होगा। जो माइक्रोफोन होता है वो क्या होता है, आपके एयरफोन के साथ में अटैच होता है, जो आपकी आवाज़ को अंदर इनपुट के रूप में लेने का काम करता है। तो मेरे फ्रेंड्स यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, माइक्रोफोन। अगला क्वेश्चन कि सी आर टी है ना, सी आर टी का पूरा नाम क्या है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछे तो सी आर टी का पूरा नाम मेरे फ्रेंड्स क्या हो जाता है, कैथोड रे ट्यूब हो जाता है। क्या हो जाता है, कैथोड रे ट्यूब। अब ये है क्या, तो मॉनिटर का एक प्रकार है जो कि पुराने मॉनिटर से आजकल आपको यूज में इतने देखने को नहीं मिलेंगे। इसकी स्क्रीन उभरी हुई होती थी और इसके किनारे मोटे हुआ करते थे और पीछे का भाग गुंबद के जैसे आकार का हुआ करता था। आजकल भी अगर किसी के घरों में पुरानी टीवी है तो आप उससे अनुमान लगा सकते हैं कि जो आपको सीआरटी मॉनिटर देखने को मिलता था वो उस टाइप का मॉनिटर था। आजकल जो यूज़ में आ रहे हैं उनका नाम क्या है, फ्लैट पैनल, और फ्लैट पैनल आपके एलईडी और एलसीडी होते हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर ऑप्शन ए।
अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे कि एलसीडी का पूरा नाम क्या है। तो मेरे फ्रेंड्स देखिएगा, जब भी आपसे ऐसा क्वेश्चन करे कि एलसीडी का पूरा नाम, तब आपको याद रखना है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा डिवाइस सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में परिवर्तित करता है। तो देखिएगा क्वेश्चन आपसे पूछने की लैंग्वेज दो तरीके से हो सकती है। अब जब भी सॉफ्ट कॉपी से हार्ड कॉपी की बात करें तो इसका मतलब वो बात क्या कर रहा है कि पहले कॉपी किसके अंदर है, कंप्यूटर के अंदर, जिसको यूजर टच नहीं कर पा रहा है, और फिर कंप्यूटर से किसके हाथों में आ रही है, यूजर के हाथ में, तब वो क्या हो रही है, हार्ड कॉपी। तो ऐसा केसेस आप कब देखते हैं, मेरे ख्याल से आप प्रिंटर के अंदर आप सभी ने देखा है कि प्रिंटर में क्या होता है कि आपकी कंप्यूटर में कोई कॉपी होती है, फिर वो प्रिंट होके आपके हाथों में आ रही है। इसका मतलब क्या है कि पहले सॉफ्ट कॉपी थी और उसके बाद में जब आपके हाथों में आई तो वो कॉपी कौन सी बनी, हार्ड कॉपी बनी, है ना। तो यहाँ से आप इतनी सी बातें याद रख सकते हो। इसके बाद में अगर मैं बात करूँ कि जो स्कैनर है, स्कैनर का काम क्या होता है कि हार्ड कॉपी को ये किस में बदलता है, सॉफ्ट कॉपी के अंदर। यानी कि स्कैनर के केसेस में क्या होता है कि आपके हाथों में कॉपी होती है, उसको स्कैन किया जाता है, फिर कंप्यूटर तक भेजा जाता है, है ना। तो ये इतनी सी बातें आप सभी को पता होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन कि मॉडेम का पूरा नाम, तो मॉड्यूलेटर टू डी मॉड्यूलेटर होता है। अब मॉडेम होता क्या है, तो आपका आ, इसका कार्य आप बोल सकते हो कि ये क्या करता है कि एनालॉग सिग्नल जितने भी हैं उसको किस में कन्वर्ट करता है, डिजिटल सिग्नल के अंदर कन्वर्ट करता है। मॉडेम एक इनपुट और आउटपुट दोनों की तरह कार्य करने वाली डिवाइस होती है, जो कि एनालॉग को डिजिटल में और डिजिटल को एनालॉग में बदलने का काम करती है। ये टेलीफोन लाइनों पर उपस्थित सिग्नल होते हैं। अगला क्वेश्चन कि रैम का पूरा नाम क्या है। तो मेरे फ्रेंड्स जब भी आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछे कि रैम का पूरा नाम, तो आपको याद रखना है रैंडम एक्सेस मेमोरी, बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अब जो रैम है आपकी प्राइमरी मेमोरी होती है, जो कि कैसी है, एक अस्थायी प्रकृति की मेमोरी होती है, जो कि वॉलेटाइल प्रकार की मेमोरी होती है। इसमें जब भी आपको डेटा देखने को मिलेगा, आप देखोगे कि वहाँ से आपका डेटा गायब हो जाता है ना, लाइट के साथ साथ में डेटा गायब हो जाता है। अगला क्वेश्चन कि एक अर्ध कंडक्टर मेमोरी जो कि सीपीयू और रैम के गति बढ़ाने का काम करती हैं। तो यानी अर्ध कंडक्टर यानी कि सेमीकंडक्टर, और जब भी सेमीकंडक्टर की बात आए तो आपको कैश मेमोरी करना है। कैश मेमोरी सबसे तेज़ मेमोरी है, सबसे महंगी मेमोरी भी यही है, और इसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी है मात्र कितनी है, पाँच के बी तक की होती है। ये सीपीयू और रैम के द्वारा बार-बार उपयोग में ली जाती हैं। अगला क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा प्रिंटर प्रिंट हेड से स्याही की छोटी छोटी बिंदु बूंदों का छिड़काव करता है और छिड़काव के द्वारा किसका निर्माण होता है? पेज का निर्माण होता है, पेज पे प्रिंटिंग का निर्माण होता है। तो ऐसा आपका कौन सा हो जाएगा? देखो नाम किसका ले रहा है, प्रिंट हेड से छियाई यानी इंक का नाम ले रहा है, और इंक का नाम आप किससे कनेक्ट कर सकते हो? इंक जेट से कनेक्ट कर सकते हो। लेजर में आप याद रखना टोनर है, इसके अलावा कार्टेज है और इसके अलावा ब्लैक पाउडर है ना, ये तीनों नाम आप यहाँ पे ले सकते हैं। और जो आपको दिख रहा है प्लॉटर, ये सबसे हाई क्वालिटी का आपका वेक्टर और ग्राफिक्स उत्पादन करने का काम करता है। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे कि डब्ल्यू ओ आर एम का पूरा नाम क्या है। तो मेरे मित्रों यहाँ से आप सभी लोग याद रखेंगे कि डब्ल्यू ओ आर एम का पूरा नाम क्या होगा, राइट वंस रीड मैनी आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब ये क्या होती है कि इसमें डेटा को केवल एक बार ही लिखा जा सकता है, बार बार उपयोग में लाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन कि ब्लूरे डिस्क की भंडारण क्षमता कितनी है। तो मेरे फ्रेंड्स आप याद रखना कि जो आपकी ब्लूरे डिस्क है उसकी स्टोरेज कैपेसिटी पचास जी बी से पाँच सौ जी बी तक की हो सकती है। अब इसके अंदर कभी कभार आपको एग्जाम के अंदर पच्चीस जी बी भी देखने को मिल सकता है। आर ई सी टी में तो पचास से पाँच सौ ही देखने को मिलेगा, कहीं पे आप ये देखोगे पच्चीस जी बी से पाँच सौ जी बी, तो उस केसेस में भी आप गलत नहीं है, वहाँ पे आ, सिंगल लेयर की बात होती है। यहाँ पे डबल लेयर वगैरह है, इसमें लेयर आती है, उसके अकॉर्डिंग इसके स्टोरेज कैपेसिटी होती है। ब्लूरे डिस्क आपकी भविष्य में डीवीडी का रूप ले सकती हैं, एक प्रकार की ऑप्टिकल डिवाइस का उदाहरण होती है। अगला क्वेश्चन कि किस मेमोरी को फ्लैश मेमोरी के नाम से भी जाना जाता है। तो जब भी आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछे कि किसको फ्लैश मेमोरी के नाम से जाना जाएगा, तो आपका हमेशा आंसर क्या होगा, पेन ड्राइव होगा। अब पेन ड्राइव को हमेशा आ, क्या आप बोलेंगे, पोर्टेबल प्रकार की सेकेंडरी मेमोरी क्यों बोलेंगे, क्योंकि इसका जब भी यूज़ करेंगे तो आप उस पोर्ट में डालेंगे, एक पोर्ट आता है, उस पोर्ट का नाम क्या होता है, यूएसबी। और यूएसबी का पूरा नाम भी आपसे पूछा जाएगा, वो क्या होता है, यूनिवर्सल सीरियल बस, इसका पूरा नाम होता है यूनिवर्सल सीरियल बस, है ना। तो ये इतनी सी बातें यहाँ से आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन कि डेजी व्हील प्रिंटर किसका प्रकार होता है। तो डेजी व्हील जो है आपके किसका है, इम्पैक्ट प्रिंटर का उदाहरण होता है। डेजी व्हील डॉट मैट्रिक्स दोनों के दोनों कैरेक्टर प्रिंटर हैं, और कैरेक्टर किसका इच्छा है, इम्पैक्ट का, है ना। अगला क्वेश्चन कि कंप्यूटर के साथ संयोजन में कौन सा प्रिंटर टोनर का उपयोग करता है। टोनर, ब्लैक पाउडर, सूखा पाउडर, कार्टेज, ये मैंने बताया था आपको कौन सा करना है, लेजर।
जो आपको दिख रहा है थर्मल, ये किसका उपयोग करेगा? गर्म धातु का, है ना, प्रिंट करने के लिए गर्म धातु का। जैसे आपके एटीएम के अंदर जो आपकी रसीद निकलती है ना, रिसिप्ट, वहां पे आपका थर्मल प्रिंटर होता है। अगला क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सी मेमोरी को कई बार रिफ्रेश किया जा सकता है? तो बार बार रिफ्रेश करने के लिए डायनामिक रैम की आवश्यकता आपको होगी, है ना। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन कि डीपीआई का पूरा नाम क्या है? अब देखो डीपीआई का पूरा नाम क्या है? डॉट्स पर इंच। क्या है? डॉट्स पर इंच। और ये क्या होती है? प्रिंटर की क्वालिटी, है ना। तो ये दोनों क्वेश्चन यहाँ से पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन कि आपके कंप्यूटर को कॉन्फ़िगरेशन से क्या मतलब होता है? तो तीनों के तीनों ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाते हैं, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पे कि रैम एक वॉलेटाइल मेमोरी है, बिल्कुल सही है, और रोम नॉन वॉलेटाइल है, यानी कि दोनों के दोनों कथन क्या है, सही दिख रहे हैं, है ना। अब देखिएगा यहां से मैंने बोला था कि आपको थोड़े बहुत यहां से बताने थे। अब एफ वन का मैंने बता दिया था help and support, help and support. F two का ये जनरल यूज बता रहा हूं, है ना। एफ टू का रीनेम, रीनेम का मीन्स होता है फाइल का नाम बदल के वापस लिखना। एफ थ्री फाइंड, ये क्वेश्चन जो आपसे पूछे जाएंगे, है ना। एफ फोर का आर्ट के साथ में याद रख, रख सकते हो, शट डाउन के लिए होता है। एफ फाइव रिफ्रेश के लिए डेस्कटॉप पे नोटपैड में डेट एंड टाइम शो करेगा, पावर पॉइंट में स्लाइड शो स्टार्ट करेगा। आ, फिर आपसे पूछेगा एफ सेवन यानी स्पेलिंग एरर को चेक करने के लिए किसका यूज किया जाएगा, एफ सेवन का। एफ इलेवन एक्सेल में चार्ट इंसर्ट करने के लिए, और एफ ट्वेल्व होता है आपका सेव एज के लिए। और जो सेव एज है वो आपकी क्या है, यानी कोई भी फाइल पहले से बनी हुई आपके सिस्टम के अंदर है, उसको अगर आप वापस फॉर्मेट चेंज करके सेव कर रहे हो तो आप सभी के लिए वो प्रोसेस आपकी क्या हो जाती है, सेव एज हो जाती है। तो ये थे मेरे फ्रेंड्स आपके टॉप मोस्ट 25 क्वेश्चन जो आपके सेकंड चैप्टर से आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। I hope आपको सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। जो विद्यार्थी सेशन से लेट जुड़े थे उन सभी का एक बार फिर से स्वागत, और क्लास में आपने एंजॉय किया होगा। और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट से यही मेरा निवेदन है कि आप अधिक से अधिक संख्या में लोगों को इस चैनल के माध्यम से जोड़ना है, क्योंकि सबसे पहले आपकी क्लासेज लाने का जो काम है ये यूट्यूब चैनल आप सभी के लिए कर रहा है। हो सकता है कि किसी स्टूडेंट के पास में अगर वीडियो पहुंचता है और उनका एग्ज़ाम हो चुका है तो उनके जितने भी फ्रेंड्स हैं उन सभी तक लिंक शेयर करें, ताकि अगर उनका एग्ज़ाम है तो वहाँ से उनको बहुत सारा बेनिफिट मिल सके। गारंटी के साथ बोलता हूँ कि जो हम पढ़ा रहे हैं वैसे आप उसके अनुरूप चलते हैं तो RSCIT exam में 90 से पार करने से दुनिया की कोई भी ताकत आपको रोक नहीं पाएगी। तो अभी के लिए मेरे फ्रेंड्स इतना ही, मिलेंगे कल एक नए वीडियो के साथ, यानी आपके चैप्टर नंबर थर्ड के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम और जय भारत।